बस एक सवाल का जवाब जो मुझे लगता है का आप सब के मन में होगा कि आप कॉंग्रेस पार्टी क्यों जॉइन की है उस सवाल का जवाब दे करके मैं हमारे जो अध्यक्ष हैं उनकी तरफ मुखातिप होंगा माईक उनको समर्पित करूँगा मैं कॉंग्रेस पार्टी इसलिए जॉइन कर रहा हूं कि मुझे यह महसूस होता है कि इस देश में कुछ लोग वो सिर्फ लोग नहीं है वो एक सोच है वो इस देश की सत पर ना सिर्फ काबिज हुए हैं इस देश की चिंतन पडमपड़ा, संस्कृति, इसका मूल, इसका इतिहास, इसका बरतमान और इसका भविस्थ खराब करने की कोशिश कर रहे हैं जो कहानी गुजरात से शुरू हुई उस कहानी ने पिछले 6-7 साल में इस मुल्क में क्या उत्पात मचाया है वो अब आपके हमारे सब के सामने है एसा नेशन एक राष्ट के तौर पर हम एक unprecedented अभूत पुर्व क्रैसिस से गुजर रहे है ऐसा संकट इस मुल्क ने पहले कभी नहीं देखा हमारे संविधान पर हमला है दिल्ली की सडकों पर संविधान की कोपी को जलाया जाता है हमारे idea of India पर हमला है हमारे देश के लोक तंतर के उपर हमला है आज भाई भाई एक दुसरे का दुस्मन बन जाए उतना जहर नफरत एक सोची समझी शाजिस के तहट दिल्ली और नागपूर साथ में मिलकर फैला रहे है इस परिस्तिती में एक पॉलिटिशन के तौर पे नहीं बतोर एक भारती है नागरिक मैं अपने आपको यह जब सवाल पुछता हूँ कि मेरा fundamental, foremost responsibility, duty क्या होना चाहिए तो अंदर से जवाब यही आता है कुछ भी करके इस मुलके समविधान, लोक तंतरे और idea of India को बचाना चाहिए कि में अंदर से जवाब यहीं कि में अंदर से जवाब यहीं कि में अंदर से जवाब यहीं झाल झाल